हेलो दोस्तों, आज का विषय हमारा है हिंदी, जिसमें हम काव्य खंड में पाठ बारह जानने वाले हैं, जिसका नाम है हल्दीघाटी। इसके लेखक हैं श्याम नारायण पांडे। अगर आपको इस लेखक की जीवन परिचय की वीडियो चाहिए है तो आपको चैनल पर जाकर मिल जाएगी। तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं इस पाठ का पद्यांश, ठीक है। जितने भी इस पाठ में पद्यांश होते हैं वो सारे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो संदर्भ पहले जानेंगे, फिर प्रसंग जानेंगे, फिर व्याख्या जानेंगे और आखिरी में आ जाता है काव्य सौंदर्य, साथ में वो भी। तो पहला पद्यांश आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो जानते हैं अब इस पद्यांश का संदर्भ। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड के पद शीर्षक से लिया गया है। इसके लेखक श्याम नारायण पांडे हैं। ये हो गया है संदर्भ। अब हम जान लेते हैं प्रसंग। प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने महाराणा प्रताप की वीरता का वर्णन करते हुए हल्दीघाटी के युद्ध का सजीव चित्रण किया है। ये हो गया है प्रसंग। अब हम जान लेते हैं व्याख्या। कवि कहता है कि मेवाड़ केसरी अर्थात महाराणा प्रताप हल्दीघाटी के युद्ध को मात्र देख ही नहीं रहे थे, बल्कि वह स्वयं युद्ध क्षेत्र में जाकर उत्साह पूर्वक युद्ध कर रहे थे। वे मुगलों से युद्ध अपने मान सम्मान की रक्षा के लिए कर रहे थे। इसके लिए वे बलिदान तक देने को तत्पर थे। उन्होंने अपने घोड़ों पर चढ़कर पूरा युद्ध किया और मुगलों की सेना को ध्वस्त करते हुए अपनी सेना की रखवाली भी की। उन्होंने मुगलों की सेना का सामना दृढ़तापूर्वक किया था और सदैव उन पर हावी रहे। वे मृत्यु की परवाह किए बिना ही इस प्रकार रण क्षेत्र में युद्ध कर रहे थे, मानो महाराणा प्रताप ने शिवाजी का रूप धारण कर लिया हो। तो ये हो गई है व्याख्या। अब हम जान लेते हैं इस पद्यांश का काव्य सौंदर्य। तो काव्य सौंदर्य में हो जाएगा भाषा हो जाएगी खड़ी बोली, रस हो जाएगा इसमें वीर, शैली हो जाएगी इसमें प्रबंध, और छंद हो जाएगा इसमें मुक्त, गुण हो जाएगा ओज, शब्द हो जाएगा इसमें शक्ति अभिधा, अलंकार इसमें उत्प्रेक्षा। अब हम जान लेते हैं दूसरा वाला पद्यांश जो कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो इसमें हम जानेंगे संदर्भ। संदर्भ इसका पूर्ववत हो जाएगा जो हमने सबसे पहले जाना था। जब आप नोट्स बना रहे हैं, जब कॉपी में लिख रहे हैं, अगर एग्जाम में लिखें तो आपको संदर्भ लिखना होगा, अगर आप कॉपी में लिख रहे हैं तो आपको डबल डबल नहीं लिखना होगा। ठीक है, तो संदर्भ इसमें आपको पूर्ववत लिख लेना होगा। अब हम जान लेते हैं प्रसंग। प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने महाराणा प्रताप और उनके सेना नायक के वीर वीरता का वर्णन किया है। तो ये हो चुका है प्रसंग। अब हम जान लेते हैं व्याख्या। महाराणा प्रताप की सेना और मुगलों की सेना के मध्य भयानक युद्ध चल रहा था। जिस प्रकार भूमि के नीचे पानी में हलचल होने पर उफान उठता है और उस उफान में बहुत कुछ तहस नहस हो जाता है, उसी प्रकार अपने मान सम्मान की रक्षा हेतु महाराणा प्रताप के हृदय में उफान उठ गया था। उन्होंने अपने घोड़े पर बैठकर तलवार उठा ली और अपने विरोधियों का संहार करना आरंभ कर दिया। मेवाड़ के राजकुमार ने मुगलों की सेनाओं के सर धड़ से अलग करके अपनी जवानी की सार्थकता को सिद्ध किया था। महाराणा प्रताप के इस रौद्र रूप को देखकर मेवाड़ सेना नायक और सिपाहियों में उत्साह का संचार होने लगा था। पहले की अपेक्षा अब मेवाड़ की सेना ने भी युद्ध में अपना प्रयास बढ़ा दिया और विपक्ष विपक्षियों को ध्वस्त करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। तो ये हो चुकी है दूसरे वाले पद्यांश की व्याख्या। अब हम जान लेते हैं काव्य सौंदर्य। तो काव्य सौंदर्य इसमें हो जाएगा, भाषा हो जाएगी खड़ी बोली, शैली हो जाएगी प्रबंध, और रस हो जाएगा वीर, छंद हो जाएगा मुक्त, गुण हो जाएगा ओज, शब्द शक्ति हो जाएगा अभिधा, अलंकार इसमें हो जाएगा अनुप्रास अलंकार। तो ये हो चुका है काव्य सौंदर्य। तो अब देखिए आपकी स्क्रीन पर तीसरा वाला पद्यांश दिख रहा होगा। तो इस पद्यांश में हम संदर्भ नहीं जानेंगे क्योंकि संदर्भ जितने भी पद्यांश होंगे सारे में एक ही लिखना होगा, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा। तो इसमें हम जान लेते हैं प्रसंग। कवि ने हल्दीघाटी के युद्ध का भीषण चित्रण करते हुए राणा प्रताप के रौद्र रूप का वर्णन किया है।
तो ये हो चुका है प्रसंग। अब हम जान लेते हैं व्याख्या। कवि कहता है कि मेवाड़ के राजा के साथ साथ अब उनकी सेना भी दुगने उत्साह से युद्ध कर रही थी और विरोधियों को परास्त कर रही थी। महाराणा प्रताप ने मुगल सैनिकों को क्षण भर में कोड़े मारकर रणभूमि में गिरा दिया था। अब महाराणा प्रताप अपने घोड़े से उतरकर युद्ध कौशल दिखा दिखाकर मुगल सैनिकों को मार रहे थे। अब ऐसा क्षण देखने को मिल रहा था जो वास्तव में अत्यंत भीषण था। महाराणा प्रताप ने विरोधी सैनिकों पर अपनी तलवार से आक्रमण कर दिया और यह देखकर कुछ ही क्षणों में चारों ओर भीषण हाहाकार मच गया था। रणभूमि में मचे इस भीषण नरसंहार को देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो रणचंडी की खून की प्यास बुझाने के लिए राणा अपने विरोधियों का संहार कर रहे हो। तो देखिए इसमें एक जो शब्द आया है रणचंडी, तो इसका मतलब होता है दुर्गा। ओके, जिस प्रकार दुर्गा जी ये जो राक्षस है उनके लिए खून के एक, एक तरह से प्यासी हो गई थी, उसी प्रकार जो राणा प्रताप हैं वह अपने विरोधियों का संहार करते हुए इस प्रकार से प्रतीत हो रहे थे। तो ये हो गई पद्यांश की व्याख्या। अब हम जान लेते हैं काव्य सौंदर्य। तो काव्य सौंदर्य में होगा भाषा हो जाएगी खड़ी बोली, रस हो जाएगा वीर, कार हो जाएगा अनुप्रास, शैली हो जाएगी प्रबंध, छंद हो जाएगा मुक्त, गुण हो जाएगा ओज, शब्द शक्ति हो जाएगा अभिधा। तो ये हो चुका है काव्य सौंदर्य। अब जो फोर वाला जो पद्यांश है स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो संदर्भ नहीं जानेंगे, पूर्ववत लिखेंगे, प्रसंग जान लेते हैं। प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने महाराणा प्रताप के शौर्य का बखान करते हुए विरोधी सेना की पराजित मनोवृत्ति का वर्णन किया है। तो ये हो चुका है प्रसंग। अब हम जान लेते हैं व्याख्या। लेखक कहते हैं कि मेवाड़ के राजा महाराणा प्रताप ने मुगल सेना पर इस प्रकार प्रहार किया मानो उन पर ब्रज गिर गया हो। महाराणा प्रताप के प्रहार से मुगल सेना के समस्त हाथी दल ध्वस्त हो गए थे। उनके प्रहार में इतनी शक्ति थी कि उनकी प्रचंडता से ऐसा प्रतीत होने लगा जैसे धरती फट गई हो और उसमें से रक्त की धारा बह निकली हो। विरोधी दल के जो सैनिक अपने पराक्रम एवं साहस के बल पर कुछ आगे बढ़ते, उन्हें महाराणा अपने व्यंग्यों के बल से ही बीच रणभूमि में रोक देते थे। यह महाराणा के प्रति विरोधियों में भय की स्थिति को दर्शाता है। दूसरी ओर विपक्षी दल के जो सैनिक बहादुरी करते हुए आगे बढ़ रहे थे, उन्हें महाराणा के भाले के प्रहार ने बीच रणभूमि में ही रोक दिया। इन सब परिस्थितियों से स्पष्ट होता है कि मेवाड़ के राजा के सम्मुख मुगल सेना परास्त हो रही थी। तो ये हो गई है जो फोर गद्य पद्यांश है, उसकी हमने कर ली है व्याख्या। अब हम जान लेते हैं काव्य सौंदर्य। तो काव्य सौंदर्य में भाषा हो जाएगी खड़ी बोली, रस हो जाएगा वीर, अलंकार हो जाएगा उत्प्रेक्षा अलंकार, शैली हो जाएगी प्रबंध और छंद हो जाएगा मुक्त, गुण हो जाएगा ओज, शब्द शक्ति हो जाएगा अविदा। तो ये हो चुका है काव्य सौंदर्य। अब हम जान लेते हैं पद्यांश फाइव, जो कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो इसका संदर्भ पूर्ववत हो जाएगा, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत ही बताया। अब हम जान लेते हैं इसका प्रसंग। प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने महाराणा प्रताप के युद्ध कौशल एवं वीरता का वर्णन किया है। तो ये हो चुका है प्रसंग। अब हम जान लेते हैं व्याख्या। कवि महाराणा प्रताप की वीरता का वर्णन करते हुए कहता है कि रण क्षेत्र में युद्ध के दौरान महाराणा प्रताप के घोड़े पर मुगल सैनिक चढ़ गया था। उसने महाराणा प्रताप से युद्ध करते हुए अपनी जान गंवा दी। महाराणा प्रताप ने अपने युद्ध कौशल पर परिचय देते हुए विपक्षी दल से युद्ध किया। युद्ध में कुछ समय पश्चात ही राणा प्रताप ने मुगल सेना को परास्त कर दिया। उन्होंने विपक्षी दल के सर धड़ से अलग कर दिए। मुगलों के हाथी की सेना और मेवाड़ के घोड़ों।
की सेना के मध्य चल रहे युद्ध में विरोधी दल का संहार इस प्रकार किया कि संपूर्ण रण क्षेत्र मुगलों के हाथियों के सूंड और मुगल सेना के कटे हुए सिरों से पट गया था। तो इस पद्यांश की व्याख्या हमने कर ली है, ठीक है, तो ये हो गई है। अब हम जान लेते हैं इस पद्यांश का काव्य सौंदर्य। तो भाषा हो जाएगी खड़ी बोली, रस हो जाएगा वीर, शैली हो जाएगी प्रबंध, छंद हो जाएगा इसका मुक्त, गुण हो जाएगा इसमें ओज, शब्द शक्ति हो जाएगा इसमें अभिधा, अलंकार हो जाएगा इसमें अनुप्रास अलंकार। ठीक है, तो ये हो चुका है काव्य सौंदर्य। अब हम जान लेते हैं इसमें पद्यांश जो आखिरी है इस पार्ट का सिक्स वाला, तो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो इसमें सब संदर्भ की बात कर लें तो संदर्भ जैसा कि मैंने आपको शुरुआत बताया है पूर्ववत लिख लेना होगा, लेकिन परीक्षा में नहीं लिखना होगा, जो मैंने आपको सबसे पहले बताया वो लिखना होगा। अब इसमें हम जान लेते हैं प्रसंग। प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने महाराणा प्रताप के युद्ध कौशल और देश प्रेम की भावना को उजागर किया है। तो ये हो चुका है, ये हो गया है प्रसंग। अब हम जान लेते हैं इस पद्यांश की व्याख्या। कवि महाराणा प्रताप के युद्ध करने की कला का वर्णन करते हुए कहता है कि वे निडर होकर अपने विरोधियों से युद्ध करते थे, परंतु उनको विरोधियों को परास्त करने से ही संतुष्ट नहीं मिलती थी। वह जितने अधिक शत्रुओं का नाश करते थे उतना ही रोष और क्रोध उनमें बढ़ता चला जाता था, जब तक कि विरोधी सेना के रक्त से वे स्नान नहीं कर लेते थे, तब तक वे मान सम्मान के लिए रणक्षेत्र में युद्ध करते रहते थे। महाराणा प्रताप के माध्यम से कवि कहता है कि जिस युद्ध में विजय मेवाड़ सेना और राजा महाराणा प्रताप की निश्चित है, उस पर मुगलों का झूठा अभिमान और घमंड करना व्यर्थ है। ये हो गया है इस पार्ट में जितने पद्यांश थे वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिए हैं। ये आखिरी पद्यांश था सिक्स वाला। अब हम इसमें जान लेते हैं काव्य सौंदर्य। तो काव्य सौंदर्य में हो जाएगा भाषा हो जाएगी खड़ी बोली, गुण हो जाएगा इसमें ओज, छंद हो जाएगा इसमें मुक्त, शब्द शक्ति हो जाएगा अभिधा, रस हो जाएगा वीर और रौद्र, शैली हो जाएगी इसमें प्रबंध, अलंकार हो जाएगा इसमें अनुप्रास अलंकार।
तो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में ही बता दिया है काफ़ी बार, जैसे कि टाइप करने में एक दो शब्द गलत हो जाते हैं तो मैं आपको सही बताता हूँ बोलकर, आप अच्छे से लिख लिया करें। ठीक है, मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।